समाच का दलीत वर्ग जिसके साथ पिछड़े पन वा गरीबी की पहचान सौभावी की जहन में आ जाती है सदियों से कुर्टियां वा बहिशकार जहलता एक हिस्सा जिसे बाबा साहेब भीमरव आमबेट करने वा अनेक महापुर्शों ने समान सी जीने की रहा दिखाई ना सिर्फ पढ़ने लिखने और ग्यान अर्जन के लिए प्रेरित किया बल्कि उस बैवस्थक को भी स्थापित किया जिससे यह रहा सुगम हो सके आज यह समाज एक और देश्वा मानवता की प्रगती में अपना योगदान दे रहा है वहीं दूसरी और अनेक लोगों के जीविका का श्रोध भी बन रहा है जी हाँ दलित इंडियन चेंबर आफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री का नारा डॉन वी जॉब सीकर्स वी जॉब गिवर्स चरितार्थ होने की रह में आगे बढ़ रहा है पुरे देश में इस समाज के सितारे अपना सिर्फ अपना घर रोशन कर रहे हैं बलकि औरों के घर को भी जगमगा रहे हैं चतिसगर राज्य भी इस कारवा से पीछे नहीं है कुछ सितारों से हम आपको मिलवाते हैं जिन्नोंने 36 गण में अपने वैवसाय को इस्तापित करते हुए संबंदित उद्योग जगत के लिए सुगमता प्रदान की है किसी भी गाड़ी का एक महतुपूर्ण पूर्जा है उसके पहिए जिसके बिने उसे चलाना क्या हिलाना भी संभव नहीं टायर रिट्रेडिंग में अपनी धाग रखने वाले बेले जी गाड़ियों के टायर को पुनर जीवन तो प्रदान करते ही हैं साथ में समाज के युवाओं को आत्म निर्भर होने के लिए प्रेरिद भी करते हैं गाड़ी में पहिये लग जाएं तो उन्हें चलाने के लिए इंधन भी लगता है हमारे राजेश तल्लेवार जी ना सिर्फ नगरी वा फिंगश्वर जैसे दुरस्त इस्थानों पर अपने पेट्रोल स्टेशनों के माध्यम से वहां चालकों को डीजल वा पेट्रोल उतलब्त कराते हैं बल्कि अपने ट्रांस्पोर्ट के वहवसाय से अन्य लोगों के लिए इंधन वा अन्य सामगरी भी पहुंचाने का कारे करते हैं किसी भी वहवसाय को करने के लिए एक उप्यूक्त इस्थान की जरूरत होती है इस छेत्र में अपनी एक अलग पहचान कायम किया है शुशांग बंसोड ने जो ना सिर्फ वहवसाय के श्थान उप्लब्त कराते हैं बल्कि उनकी अधिक्तम उप्योगिता सुनिश्चित करने में भी सहता करते हैं प्रहलाद ठाकूर फाउंडर स्थन एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड विद्यूत की खपत वहवसाय के शेत्र में शुरू से ही बड़ा मुद्दा रहा है और उसके मासिक व्या का थोड़ा भी हिस्सा यदि कम हो जाए तो वहवसायों को बड़ी रहत मिनती है इस कारे को अंजाम देते हैं हमारे प्रहलाद ठाकूर जी इनका कारे एक और व्यावसायों के लिए लाप्रध है ही दूसरी और जिवाश में इंधन की खपत कम करते हुए पुर्दुशन में भी कमी लाकर ये देश्वा मानावता की भलाई का कारे भी कर रहे हैं इनके कारे के लिए एमर्ज इंडिया के प्रथंग 30 वा आई आई एम कलकत्ता द्वारा स्मार्ट 50 में इनके इस्टारडप को स्थान प्रात हुआ है अनंत राज देहरिया डिरेक्टर अमर्ताल कुलिंग सिस्टम प्रावेट लिमिटेट उद्योग जगत में प्रोडक्शन लाइन के तापमान को नियंत्रित करना प्रोडक्ट की गुडवत्ता पर प्रभाव डालता है इस छेत्र में हमारे अनंत राज डेहरिया जी अपना एक अलग नाम इस्थापित कर चुके हैं जिनके कुलिंग टावर अलग अलग इंडस्टी में महत्वण भुमिका आदा करते हैं संजाय पटेल फाउंडर स्प्रावल प्लेइ स्कूल एन वर्क स्पेस बाबा साहिप के समाज को दिये प्रमुक संदेश में उन्होंने सबसे पहले कहा था कि शिक्षित बनो और इसी छेत्र में बच्चों को स्कूल जाने से पहले के शिक्षय परदान करने का कारे करते हैं हमारे संजे पटेल जी जो साथ ही साथ आर्खिटेक भी हैं और लोगों के सपने सजा कर खुशियां फैलाने के लिए जाने जाते हैं नरेश बनजारे मनस्वी इन्फोटेक आज का यूग इन्फोमेशन टेक्नोलोजी का यूग कहलाता है जाहे अपने प्रोडक्ट के बारे में चानकारी देनी हो ग्रहाकों से संपर्क करना हो या अपने कारे वा डेटा का नियंतरन करना हो इस शेत्र में हमारे नरेश बनजारे जी का अनुभवी सहयोग अनिक संस्थानों की मदद कर रहा है पुश्पक राठिया एंजल्स होम डिलिवरी वो जमाना गया जब हम मिलो दूर मार्केट जाकर अपनी जरुरत का समान लाया करते थे आज एक फोन पर कुछ ही समय में आपके घर आपकी जरुरत का समान पहुँच जाता है हमारे पुश्पक राठिया जी भी लोगों में आते हैं जो लोगों की इन मुश्पिलों को चुटकों में हल कर देते हैं और उनका जीवन आसान बनाते हैं हमारे समाज की महिलाएं भी किसी बात में पीछे नहीं है चाहे आई एए स्टाउट करने की बात हो या उद्योग जगत हमारी रजनी घंडे जी कई महिलाओं के साथ साथ कुशों के लिए भी प्रणर श्रोत है जो प्लास्टिक इंडस्टी में रिसाइकल ग्रेंज से लेकर फाइनल प्रोड़क्ट तक बनाती है चोटी इंडस्टी से शुरुवात कर एक मुकाम हासिल करने वाली रजनी जी के सपनों की उडान उन्हें अभी और किती हुचाईं तक ले जाएगी ये हमारे लिए पुरसान बनता जा रहा है कलावा मनुरंजन के छेत्र में भी हमारे समाच का अपना महत्व रहा है हमारे समाच के कई कलाकार जो विश्व में देश का नाम उचा कर चुके हैं इसी कारे को आगे बलाते हुए हमारे सदस्य विकास मेश्राम वा संजय पाटिल ने एक नया अध्याय स्थापित करते हुए 36 गड़ी भास्षा का पहला सेटेलाइट चैनल चालू किया है जिसते हमारे राजी की सांस्कितिक पहचान देश विदेश के दर्शकों को मिल सके इनी सितारों की बीच जगमगाता हुआ एक सितारा है जिने उनके कारे वा परभंदन के लिए अन्यकों संबान प्राप्ट हो चुके है बहुत कम संसाधनों के साथ अपने वैवसाई की शुरुवात करके आज चार फेक्टियां स्थापित कर चुके हैं और रोज नए उद्यम्यों को प्रिरित करते हैं मैं बता दूं कि मनिश जी सिर्फ निशाद प्राइप्स के डिरेक्टर नहीं है यह एक दलित एंट्रप्रियॉर है यह दलित इंडिस्ट्री चेंबर अफ कॉमर्स और इंडिस्ट्री से जुड़े हुए हैं और यह इसलिए मैं यह बात बहुत जोड़ देके कह रहा हूँ यह डिक्की नाम का सजब बनी थी यह बहुत साल हो गए हैं सी अन्वी सी आवाज पहला चैनल था जिसने डिक्की पर एक प्रोग्राम किया हमने राइज और दलित एंटरप्राइज नाम से एक सीरीज की थी और हमने यह पहताना था कि कैसे लोग जिनको समाज ने सदियों स इतना हिस्सा मांग रहे हैं और सक्सेस्फुली यह कॉर्परेट कल्चर में आकर कंपनी चला कर पा रहे हैं मैं बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत-बहुत धन्यवाद दूँगा आपको और सर्काप करने हैं यह तो सिर्फ एक छोटी सी फेरिस्त है जो हम आप तक लापाय ऐसी और भी कई प्रतिभाय हैं जीने डिक्ती चत्रिसगर आपके सामने लाएगा कर दुदा कर दोदो रहे हैं